आज की इस वीडियो में आप लोग सीखने वाले हो बच्चों ऐल्डाल संघनन, जो कि अल्फा हाइड्रोजन युक्त कार्बोनिल यौगिकों के बीच में होता है। ऐल्डाल संघनन अभी हम समझा रहे हैं, यदि क्रॉस ऐल्डाल संघनन हो जाएगा तो दो अलग अलग अल्फा हाइड्रोजन युक्त कार्बोनिल यौगिक लेंगे तो वो आपका क्रॉस ऐल्डाल संघनन कहलाएगा। हम यहाँ पर क्षारीय माध्यम में ऐल्डाल संघनन की क्रिया करा रहे हैं। हम दो समान एल्डिहाइड लेते हैं, जैसे आपसे कह दिया जाए acetaldehyde C H three C H O, थोड़ा सिंपल तरीके से समझिएगा, C H three C H O C H O आपका एसिटल्डिहाइड है, कोई दिक्कत तो नहीं है। इसका एक अणु और ले लेते हैं, C H three C H O C H three C H O C H three, तो एक एच ऐसा कर दिया। तो देखो जरा, ये दोनों समान है, दोनों में अल्फा हाइड्रोजन है। आप कहोगे सर अल्फा कहाँ पे, जो क्रियात्मक समूह है उससे जुड़ा कार्बन अल्फा कार्बन, और उसके साथ जो हाइड्रोजन है बच्चों वो अल्फा हाइड्रोजन कहलाया। तो अल्फा, यहाँ पे दो हाइड्रोजन, दो एक तीन, टोटल कार्बन के पास तीन hydrogen, C H three C H O, C H three C H O, दोनों सेम है ना। एसिटल्डिहाइड ये भी है, एसिटल्डिहाइड ये भी है, मतलब एक यौगिक का दो अणु हमने ले लिया, कोई दिक्कत यहां तक क्लियर है। ये जो अभिक्रिया हो रहा है वो क्षारीय माध्यम में होता है। क्षारीय माध्यम में तो मैंने यहां पर क्षार ले लिया तनु NaOH, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्षार ले लिया ना, क्षार। अब होता क्या है बच्चों, यहां पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यहां से जो H है तो H का विस्थापन होता है यहां पे और बंध का विदलन होगा। जब बंध का विदलन होगा तो बनेगा क्या, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे सी एच थ्री है, ये कार्बन है, ठीक है, बंध का विदलन हो जाएगा। तो जब बंध का विदलन होगा तो H जो है इस कार्बन के साथ जो ऑक्सीजन है उसके साथ जुड़ जाएगा, यानी कार्बन के साथ जो ऑक्सीजन है उसके साथ H जुड़ गया, और ऑलरेडी यहाँ पे H है तो H मैंने नीचे कर दिया, चाहे ऊपर करो कोई दिक्कत नहीं है। फिर ये जो सी एच टू वाला है बेचारा इस कार्बन के साथ जाकर अटैक करेगा और सी एच ओ है तो इसको रहने दो। ये हमारा आ गया ऐल्डाल संघनन। ध्यान ये देना, ऐल्डाल संघनन में जब क्रॉस ऐल्डाल संघनन आ जाएगा तो आप अलग अलग दो अणु लेंगे, अलग अलग होना चाहिए। जैसे यहां पर आपका एसिटल्डिहाइड है तो यहां पर आप फॉर्मेल्डिहाइड का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है, और आप जैसे एसिटल्डिहाइड है प्रोपेन एल्डिहाइड ले सकते हैं, ठीक है, मतलब अलग अलग एल्डिहाइड लेंगे जिसमें अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए, यानी अल्फा हाइड्रोजन युक्त कार्बोनिल यौगिक NaOH, BaOH का होल ट्वाइस आदि के तनु विलयन से क्रिया कर परस्पर संघनित होकर बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या कीटोन देते हैं। मतलब एल्डिहाइड भी दे सकते हैं और कीटोन भी दे सकते हैं। चीजें क्लियर हो गई कि ऐल्डाल संघनन में हम दो कार्बोनिल यौगिक लेते हैं जिसमें अल्फा हाइड्रोजन उपस्थित होना चाहिए, और अल्फा हाइड्रोजन उपस्थित होगा तो इसमें संघनन होगा, सीधा जुड़ जाएगा। देखो कहीं से भी कोई भी एक भी परमाणु अलग नहीं हुआ है, दो अणु थे, उन दोनों अणुओं के बीच में संघनन हो गया। और सिंपल सा बच्चों यहाँ पर इसका आप आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर कर सकते हैं ना, कितने नंबर पे जुड़ा है, ये एसिटल्डिहाइड है, तीन नंबर पे है, यहाँ पे यदि नंबरिंग करोगे तो एक दो तीन, तीन नंबर पे आपका हाइड्रोक्सी, तीन हाइड्रोक्सी मेथ एथ प्रो ब्यूट ब्यूटेनल बन जाता है। तो आप आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर भी कर सकते हैं। फिलहाल अभी यहाँ पर रिएक्शन की बात थी, तो ऐल्डाल संघनन आपने समझ गया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दें। जय हिंद, वंदे मातरम।